Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे Multi Word Fillers के क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस हैं सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, पर्टिकुलरली bank PO mains exam के लिए। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो क्लास को। देखिए, ये क्वेश्चंस हैं और ये क्वेश्चन काफ़ी ट्रिकी होते हैं और काफ़ी टफ होते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस bank PO mains exam में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। लेकिन जो ट्रिक मैं आपको बताऊंगा उस ट्रिक को यदि आप अप्लाई करते हैं तो इन ट्रिकी और टफ क्वेश्चंस को भी विद इन 3 टू 4 सेकेंड आप आंसर तक पहुंच सकते हैं और उनको सॉल्व कर सकते हैं, और वो भी एक्यूरेसी के साथ। ठीक है, तो इन tricks को आपको अप्लाई करना है। इसमें बेसिकली दो ट्रिक मैं बताता हूं। एक ट्रिक होती है आपकी पार्ट ऑफ स्पीच की ट्रिक, कि उसमें, आ, किसी पर्टिकुलर वर्ड के साथ कौन सा वर्ड जाएगा। जैसे नाउन के साथ एडजेक्टिव जाता है, ठीक है, वर्ब के साथ एडवर्ब जाता है। तो एक तो ये है part of speech combination trick, ठीक है। दूसरी ट्रिक मैं बताता हूं आपको, वो होती है वर्ड कॉम्बिनेशन ट्रिक, कि किस पर्टिकुलर वर्ड के साथ कौन सा वर्ड नेचुरली जा सकता है। ठीक है, तो यदि आप इन दो ट्रिक को अप्लाई करते हैं, एक तो पार्ट ऑफ स्पीच ट्रिक, एक वर्ड कॉम्बिनेशन ट्रिक, तो आप इस तरह के ट्रिकी क्वेश्चन को विद इन 3 टू 4 सेकेंड एक्यूरेसी के साथ कर सकते हैं। देखिए यहां पर देखते हैं, ये बैंक PO के रियल क्वेश्चंस हैं। जैसे आप यहां पर देखिए, given the political dynamics in the US today, a systematic solution to this problem is not. यहां पर इस सेंटेंस को पढ़ने से ऐसा लग रहा है कि गिवन द पॉलिटिकल डायनामिक्स, अब यूएस में जो पॉलिटिकल डायनामिक्स का सिनारियो है इस समय, जो, जो पॉलिटिकल उथल पुथल का जो सिनारियो है, उसको देखते हुए a systematic solution to this problem, मतलब इस प्रॉब्लम का सिस्टमेटिक सॉल्यूशन थोड़ा सा कठिन लगता है। मतलब यहां पर आपको एक ऐसा वर्ड चाहिए जो, जो क्लियर का इक्विवेलेंट हो। मतलब यहां पर यह बोला जा रहा है कि इसका सिस्टमेटिक सॉल्यूशन इस प्रॉब्लम का आ, दिख नहीं रहा है, ये ऐसा लगता है काफी मुश्किल है, तो इसके इक्विवेलेंट एक वर्ड चाहिए। अब देखिए, इसके इक्विवेलेंट एक वर्ड जो है वो है आपका एविडेंट। ठीक है, यदि आप यहां पर एविडेंट भरें तो ये सेंटेंस सही हो जाएगा। Given the political dynamics in the US today, a systematic solution this problem is not evident, मतलब नॉट क्लियर। क्योंकि यहां पर हम बोल रहे हैं कि पॉलिटिकल डायनामिक्स को देखते हुए इस प्रॉब्लम का सिस्टमेटिक सॉल्यूशन क्लियर नहीं दिख रहा, एविडेंट नहीं दिख रहा, तो यहां पर एविडेंट आ सकता है। यानी फर्स्ट ऑप्शन में आपका सेकंड आएगा, लेकिन फर्स्ट ऑप्शन में सेकंड वाले जो हैं वो दो हैं, यानी अब आपको थोड़ा सा फर्दर भी देखना पड़ेगा। अब आप देखिए यहां पर सेकंड सेंटेंस पढ़िए, the India US strategic partnership is based on a strong interest. देखिए, दो लोग जब इन्वॉल्व होते हैं किसी पार्टनरशिप में तो उसको हम क्या बोलते हैं, म्यूचुअल इंटरेस्ट बोलते हैं। तो यहां पर म्यूचुअल से रिलेटेड एक वर्ड आपको चाहिए, और म्यूचुअल से रिलेटेड जो वर्ड है वो है म्यूचुअलिटी।
यानी सेकंड, फिफ्थ और सिक्स्थ वाला ऑप्शन इसमें आपका आंसर होगा। यहां पर आपका आंसर होगा थर्ड। तो इस तरह के क्वेश्चंस में यदि इन ट्रिक को आप अप्लाई करते हैं तो अपने क्वेश्चंस को आप पूरी एक्यूरेसी के साथ कर सकते हैं और जस्टिफाई कर सकते हैं कि यही इसका आंसर होगा। ठीक है, तो ये स्किल आपको डेवलप करनी पड़ेगी और इस स्किल को डेवलप करने के लिए आपको रीडिंग करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि रीडिंग से एक, एक, एक नैक क्रिएट होता है आपके अंदर, एक स्किल क्रिएट होती है जिसमें आप वर्ड कॉम्बिनेशंस को समझ जाते हैं, आप, आप पहचान जाते हैं कि इस वर्ड के साथ यहाँ पर ये वर्ड जा सकता है और पार्ट ऑफ स्पीच को भी आप पहचान जाते हैं। देखिए अब हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन और इसको भी मैं सेम ट्रिक से आपको बताऊंगा। Memory is a great charger, it is also a great, मतलब यहां पर या तो एक इक्विवेलेंट वर्ड चाहिए चार्जर का या फिर इसका, इसका एक कॉन्ट्रास्टिंग वर्ड हो सकता है, क्योंकि यहां पर हम बोल रहे हैं कि memory is a great charger, memory एक ग्रेट चार्जर है और ये ऐसा भी हो सकता है, मतलब मेमोरी ऐसा भी हो सकता है, तो वो यहां पर एक वर्ड आपको चाहिए। ठीक है, मतलब यहां पर आपको एक नाउन चाहिए, क्योंकि यहां पर नाउन है तो यहां पर भी नाउन चाहिए। नाउन इसलिए भी आप पता लगा सकते हैं क्योंकि यहां पर ए लगा हुआ है, तो ए को, ए किसके साथ आता है, ए आता है नाउन के साथ, यानी यहां पर आपको नाउन का वर्ड चाहिए। अब देखिए नाउन का word accommodation, levering, supremacy, fallacy, और नाउन का वर्ड चाहिए, लेकिन नाउन का वर्ड ऐसा होना चाहिए जो इस कॉन्टेक्स्ट में फिट हो जाए। जैसे एकोमोडेशन है तो एकोमोडेशन नाउन तो है, लेकिन इस कॉन्टेक्स्ट में फिट नहीं होगा, क्योंकि आप ऐसे नहीं बोल सकते कि memory is a great accommodation, memory is a great accommodation आप बोलेंगे सेंसलेस होगा ये, हालांकि ये नाउन है। तो नाउन तो आपको देखना है, लेकिन ऐसा नाउन देखना है जो इस कॉन्टेक्स्ट में भी फिट हो। ठीक है, अब जैसे लीवरिंग है, कोई मतलब नहीं है, सुप्रीमेसी एक नाउन है, लेकिन मेमोरी इज ए सुप्रीमेसी आप नहीं बोल सकते, मेमोरी इज ए फैलेसी आप नहीं बोल सकते, मेमोरी इज ए इनहिबिटर आप बोल सकते हैं, क्योंकि इनहिबिटर एक नाउन है और इसका मतलब होता है किसी चीज को प्रिवेंट करने वाला, रोकने वाला। तो memory is a great charger, it is also a great inhibitor आप बोल सकते हैं यहां पर। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको डायरेक्ट ऑप्शंस पर जाना है, मतलब फर्स्ट में आपका फिफ्थ होना चाहिए, फर्स्ट में फिफ्थ केवल, केवल और केवल एक ही ऑप्शन में, तो आपका आंसर होगा इसमें फोर्थ। अब आगे भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं। The Congress memory of its past, the Congress memory of its past. अब देखिए यहां पर देखिए एनर्जाइजेज एक वर्ड दिया है, the Congress memory of its past. ठीक है, ध्यान से सुनिए मेरी बात को, मैं क्या बोल रहा हूं। यहां पर एक वर्ब दी है, the Congress memory of its past energises. ठीक है, अब ये एनर्जाइजेज वर्ड किसके लिए आया, यहां पर एक सब्जेक्ट चाहिए और सब्जेक्ट होता है नाउन। ठीक है, सब्जेक्ट होता है नाउन, तो यहां पर आपको एक नाउन चाहिए। अब इसमें से नाउन कौन सी वर्ड, कौन सा वर्ड नाउन हो सकता है और इस कॉन्टेक्स्ट में फिट हो सकता है, तो वो वर्ड होगा सुप्रीमेसी। क्योंकि, क्योंकि कांग्रेस पहले, बीजेपी के आने से पहले कांग्रेस एक, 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 एक मेन पार्टी थी, वो सुप्रीम पार्टी थी, उसकी सुप्रीम, सुप्रीमेसी चलती थी।
ठीक है, तो यहाँ पर सुप्रीमेसी आप वर्ड लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर इसका सेंस भी निकल रहा है कि Congress memory of its past supremacy, मतलब कांग्रेस का जो एक स्टैंडिंग थी पास्ट में, उसकी सुप्रीमेसी थी, वो एनर्जाइज करती है इसको, energizes it but restrict it scope for a practical. ठीक है, तो यहाँ पर थर्ड आएगा, यानी आपका आंसर देखिए फिफ्थ और थर्ड ये यहाँ पर आ रहे हैं और थर्ड में आएगा फर्स्ट, यानी आपका आंसर होगा इसमें फोर्थ। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। बैंक po मेंस एग्जाम में आपको सफिशिएंट टाइम मिलता है और आप आसानी से इन इन क्वेश्चंस को यदि इस ट्रिक से करते हैं तो 35 क्वेश्चन आते हैं, 35 में से 20 से 22 नंबर आप इजीली ला सकते हैं यदि इन tricks को आप अप्लाई करते हैं तो। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। देखिए कितना लंबा क्वेश्चन है, ट्रिकी क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन आ, कुछ स्टूडेंट यहाँ पर ये सोच रहे होंगे कि ये सारे वर्ड्स हमें आने चाहिए। ऐसा नहीं है कि ये सारे वर्ड्स आपको आते हों, सारे वर्ड्स किसी को नहीं आ सकते और ना ही ये आ, ना ही ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है और ना ही इसकी जरूरत है। बिना सारे वर्ड जाने हुए भी आप इन क्वेश्चंस को एक्यूरेसी के साथ कर सकते हैं। आपको केवल सिंपल कॉमन सेंस आपको अप्लाई करना है और सारे क्वेश्चंस को मैं आपके सामने 3 से 4 सेकंड में सॉल्व करके बता रहा हूं। यहां पर देखिए, when curriculum designers fear to tread, ये, ये यहां पर कीवर्ड, इस वर्ड का मतलब आपको पता होना चाहिए। Where curriculum, curriculum designers fear to tread, film directors take relaxed bold. इस सेंटेंस का मतलब क्या है? इस सेंटेंस का मतलब यह है कि एक तरफ यहां पर करिकुलम डिजाइनर्स जो हैं, आ, जिस पाथ पर वो चलने से डरते हैं, वहां पर फिल्म डायरेक्टर्स बोल्ड क्या लेते हैं। यानी ट्रेड का मतलब क्या होता है? ट्रेड का मतलब कदम या चाल या वॉकिंग स्टेप्स होता है। Where curriculum designers fear to tread, जहां पर करिकुलम डिजाइनर्स चलने से डरते हैं, वहां पर film directors take relax bold, यानी बोल्ड एडजेक्टिव लगा हुआ है, तो यहां पर आपको क्या लगाएंगे आप? एडजेक्टिव किस चीज के साथ लगता है? एडजेक्टिव लगता है नाउन के साथ। तो यहां पर ना केवल आपको नाउन चाहिए बल्कि ऐसी नाउन चाहिए जो ट्रेड से रिलेटेड हो। ठीक है, ये है कॉमन सेंस। ट्रेड से रिलेटेड वर्ड इसमें कौन सा है? ट्रेड से रिलेटेड इसमें वर्ड है स्ट्राइड्स, क्योंकि स्ट्राइड्स का मतलब होता है लंबे लंबे कदम। अब स्ट्राइड किसमें दिया है? स्ट्राइड दिया है थर्ड में, स्ट्राइड दिया है थर्ड में, तो फर्स्ट में जिसमें थर्ड आएगा वो आपका आंसर होगा। फर्स्ट में थर्ड किसमें है? केवल फर्स्ट में है, तो ये इसका आपका आंसर हो जाएगा। अब आप सेकंड में देखिए, सेकंड ऑप्शन में देखिए क्या आएगा। सेकंड ऑप्शन में बता देता हूं कि killing of women on the killing of women on the that they are practising witchcraft occasionally figure in the news. इसका मतलब क्या है?
इसका मतलब ये है कि अखबारों में ऐसी न्यूज अक्सर आती रहती है जिसमें ऐसी महिलाओं को मार दिया जाता है या खत्म कर दिया जाता है इस संदेह पर कि वो विचक्राफ्ट को प्रैक्टिस करती है। विचक्राफ्ट मतलब जादू टोना को प्रैक्टिस करती हैं। तो killing of women on the, killing of women on the, on the के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है? ऑन द के साथ सस्पिशन वर्ड जुड़ सकता है, क्योंकि ऑन द सस्पिशन एक फ्रेज होता है जिसका मतलब होता है कि इस संदेह पर, इस डाउट पर, चूँकि ऐसा डाउट रहता है कि इन महिलाओं ने विचक्राफ्ट को प्रैक्टिस किया, उस डाउट के मानते हुए उन महिलाओं को मार दिया जाता है। इस तरह की न्यूज अखबारों में छपती रहती है। तो on the, on the, on the, on the suspicion, on the brink, ये फ्रेजेस हैं, ठीक है। तो यहां पर देखिए सस्पिशन सेकंड में आएगा, तो सेकंड में भी इसमें सस्पिशन वर्ड रखा हुआ है, यहां पर, यहां पर देख सकते हैं आप। तो ये आंसर आपका बिल्कुल सही है। केवल कॉमन सेंस और लॉजिक आपको अप्लाई करना है और आप इस तरह के क्वेश्चन से आपको बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। एग्जामिनर आपका केवल, आपका केवल कॉमन सेंस चेक करना चाह रहा है, एग्जामिनर आपका केवल लॉजिक चेक करना चाह रहा है कि आपका लॉजिक कितना स्ट्रांग है, कॉमन सेंस कितना स्ट्रांग है। एग्जामिनर ये नहीं चाहता आपसे <coughs> सॉरी कि आपको सारे वर्ड्स के मीनिंग पता हो या आप, आप, आप पूरा हिंदू को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करना जानते हो, द हिंदू न्यूज़पेपर को। तो एग्जामिनर का पर्पज ये नहीं है। एग्जामिनर का पर्पज है कि आपका मेंटल एबिलिटी लेवल अच्छा हो, आपका लॉजिक अच्छा हो और आप एक स्ट्रॉन्ग कॉमन सेंस को और प्रेजेंस ऑफ माइंड को अप्लाई कर सकें। देखिए अगेन ये क्वेश्चन देखिए कितना ट्रिकी और लंबा सा क्वेश्चन लग रहा है, लेकिन यहां पर भी मैं आपको ट्रिक बताऊंगा। The state must follow a more, the state must follow a more, यहां पर लिखा है पॉलिसी। पॉलिसी क्या है? नाउन है। तो यहां पर आपको क्या चाहिए? यहां पर एक एडजेक्टिव चाहिए, क्योंकि नाउन को मॉडिफाई करता है एडजेक्टिव, नाउन को मॉडिफाई करता है एडजेक्टिव। लेकिन एडजेक्टिव भी ऐसा चाहिए जो पॉलिसी के साथ जाए और इस कॉन्टेक्स्ट में सही फिट हो। पॉलिसी के साथ कौन सा एडजेक्टिव आप लगा सकते हैं? क्या आप फर्मेंट लगा सकते हैं? फर्मेंट पॉलिसी कभी आपने सुना है कि फर्मेंट पॉलिसी कोई वर्ड होता है? हॉलिस्टिक पॉलिसी हो सकता है। एक्सेप्शन, देखिए एक्सेप्शन पॉलिसी, क्योंकि एक्सेप्शन तो एक नाउन है, एक्सेप्शनल पॉलिसी आप बोल सकते हैं, लेकिन एक्सेप्शन नहीं, क्योंकि एक्सेप्शन एक नाउन है। रिसेंटमेंट एक नाउन है, रिसेंटमेंट का मतलब होता है डिससेटिस्फैक्शन। बर्लेस्क, क्रूसेड, इनका तो कुछ अलग ही मतलब निकलता है। तो यहां पर कौन सा वर्ड लगा सकते हैं आप? हॉलिस्टिक पॉलिसी बोल सकते हैं। हॉलिस्टिक पॉलिसी का मतलब होता है all inclusive policy, the policy that contain each and everything, ठीक है। तो हॉलिस्टिक पॉलिसी निश्चित रूप से आप बोल सकते हैं। तो इस ऑप्शन में केवल और केवल हॉलिस्टिक ही आ सकता है, ठीक है। तो सेकंड आएगा किसमें? फर्स्ट में। अब आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर ऐसा होगा जिसमें फर्स्ट में सेकंड दिया हो।
फर्स्ट में सेकंड किसमें दिया है? फर्स्ट में सेकंड केवल और केवल थर्ड में दिया है। आपका आंसर होगा थर्ड। देखिए मैंने केवल यहां तक इस क्वेश्चन को पढ़ा और यहीं से केवल आंसर निकाल दिया। मैंने ये नहीं पढ़ा, ये नहीं पढ़ा, ये नहीं पढ़ा, ये नहीं पढ़ा, ये नहीं पढ़ा। कितने सारा टाइम मैंने बचा दिया। और यहां पर एक भी वर्ड का मैं ये मान के चलता हूं कि इन वर्ड्स का मीनिंग आपको नहीं पता है। सपोज इन वर्ड्स का मीनिंग नहीं पता है, लेकिन हॉलिस्टिक एक कॉमन वर्ड है, जो बैंक po एग्जाम की तैयारी कर रहा है उसको इसका मीनिंग तो पता ही होना चाहिए। ठीक है, जैसे हॉलिस्टिक एक कॉमन वर्ड है, एक्सेप्शन एक बिल्कुल कॉमन वर्ड है, रिसेंटमेंट एक बिल्कुल कॉमन सा वर्ड है। तो ये जरूरी नहीं है कि ये सारे वर्ड आए, इनमें से एक या दो वर्ड आते हैं और इन तीन फिलर्स में से किसी भी एक वर्ड को आप पकड़ लेते हैं यदि, तो आपका आंसर आ जाएगा। जैसे मैंने फर्स्ट में पकड़ लिया, यहां पर मैंने फर्स्ट में पॉलिसी के साथ मुझे लगा, आ, मुझे लगा कि हॉलिस्टिक ही वर्ड यहां पर आ सकता है। ठीक है, तो यहां पर मैं श्योर हूं हंड्रेड परसेंट कि यहां पर हॉलिस्टिक वर्ड ही आ सकता है, तो इसलिए मैंने तुरंत से ये आंसर लगा दिया यहां पर सेकंड। अब यहां पर चूंकि हॉलिस्टिक वर्ड वाला कॉम्बिनेशन सही है तो बाकी के ऑप्शन अपने आप ही सही हो जाएंगे। देखिए मैं बाकी के ऑप्शन को आपको एक्सप्लेन करके बता देता हूं। The state must follow a more holistic policy of creating incentives for firms leading to greater employment instead of merely dictating higher, uh, recruitment of locals. देखिए इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि, uh, स्टेट को, यानी स्टेट का मतलब है यहां पर कोई भी स्टेट, ठीक है, तो स्टेट को, स्टेट का मतलब एक्चुअली रिपब्लिक भी होता है। देश के लिए जो रिपब्लिक स्टेट है जैसे अपना इंडिया, उसके लिए भी हम स्टेट यूज करते हैं। तो state must follow a more holistic policy of creating incentive for firms leading to greater employment. मतलब, uh, सारे राज्यों को एक ऐसी हॉलिस्टिक पॉलिसी बनानी चाहिए जिसमें, जिसमें एक अच्छे इंसेंटिव की व्यवस्था हो ऐसी फर्म्स के लिए जो ग्रेटर एम्प्लॉयमेंट को क्रिएट कर रही हैं, instead of, uh, merely dictating higher recruitment of locals. ठीक है, फर्म्स को इंसेंटिव दिया जाना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप लोकल लोगों को केवल रिक्रूट कर रहे हैं। Gujarat is no, Gujarat is no, no के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है? मतलब इसमें गुजरात कोई अपवाद नहीं है, यहां पर स्टेट्स की बात हो रही है और यहां पर हम बोल रहे हैं गुजरात इज नो एक्सेप्शन, तो सेकंड में केवल एक्सेप्शन ही आ सकता है। अब देखिए यहां पर भी मैं समझूं आपको, from more developed one such as Maharashtra to smaller state such as Meghalaya to address, to address मतलब यहां पर एक प्रॉब्लम चाहिए, क्योंकि प्रॉब्लम को हम एड्रेस करते हैं। एड्रेस का मतलब है एड्रेस करते हैं हम किसको, किसी भी इशू को, किसी भी प्रॉब्लम को, उसको सुलझाते हैं, उसको सॉल्व करते हैं। तो टू एड्रेस मतलब यहां पर प्रॉब्लम से रिलेटेड एक वर्ड चाहिए, to address over the paucity of jobs. ठीक है, तो पॉसिटी ऑफ जॉब यदि है, पॉसिटी ऑफ जॉब यदि नहीं है, यदि जॉब्स की कमी है किसी स्टेट में, तो उस स्टेट के लोग, उस, उस स्टेट के लोगों की जो अवस्था होगी वो कैसी अवस्था होगी? वो अवस्था होगी रिसेंटमेंट की, वो अवस्था होगी डिससेटिस्फैक्शन की। तो यहां पर देखिए रिसेंटमेंट कितना सही यहां पर फिट हो रहा है।
तो कुल मिला के आपका ये थर्ड जो होगा, आ, ये थर्ड जो होगा ये यहाँ पर सही आंसर आपका होगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर मैं ट्रिक बता रहा हूँ, क्वेश्चन अलग-अलग हो सकता है, क्वेश्चन का सेंटेंस अलग-अलग हो सकता है, वर्ड्स अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, जो बेसिक tricks हैं, वो सेम रहेंगी। प्रिंसिपल्स कभी चेंज नहीं होते, एग्जाम्पल चेंज होते हैं, प्रिंसिपल्स कभी चेंज नहीं होते। तो इस चीज को हमेशा ध्यान रखिए। मैं आपको 10 क्वेश्चन इसमें बताऊँगा और 10 क्वेश्चन को, 10 क्वेश्चन के थ्रू आप जो ट्रिक सीखेंगे उन tricks को आप हजारों क्वेश्चंस पर आप अप्लाई कर सकते हैं और कर पाएँगे। ठीक है, तो ये चीज आपको इस वीडियो क्लास से सीखनी है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं फिर से वही ट्रिक आपको बताऊँगा। देखिए, while education has improved the distribution of and job opportunity, and के साथ क्या वर्ड जुड़ा हुआ है? जॉब अपॉर्चुनिटी। मतलब जॉब अपॉर्चुनिटी का मिलता जुलता वर्ड आपको यहाँ पर चाहिए, क्योंकि एंड के साथ हम इक्विवेलेंट वर्ड्स को जोड़ते हैं, एंड के साथ हम इक्विवेलेंट वर्ड्स को जोड़ते हैं, तो जॉब अपॉर्चुनिटी का इक्वल यहाँ पर चाहिए आपको। और जॉब अपॉर्चुनिटी का इक्वल वर्ड इसमें देखिए कौन सा है, क्या हैम्पर्ड है, क्या एक्सेस है, क्या इनमेश है, क्या नोटेबल है, क्या बीवेज है? नहीं है। जॉब अपॉर्चुनिटी का इक्विवेलेंट वर्ड है एलिजिबिलिटी, क्योंकि जब आप जॉब के लिए एलिजिबल होंगे तभी तो आपको जॉब अपॉर्चुनिटी मिलेगी। सपोज आप 40 साल के हैं और बैंक po का एग्जाम भर पाएँगे क्या आप? नहीं भर पाएँगे। तो जॉब अपॉर्चुनिटी का इक्विवेलेंट वर्ड क्या है? एलिजिबिलिटी जॉब अपॉर्चुनिटी का इक्विवेलेंट वर्ड है। तो श्योर शॉट फर्स्ट में फर्स्ट ही आएगा। ठीक है, अब आप आ जाइए, पूरा क्वेश्चन करे बिना सीधे ऑप्शन पे आ जाइए। फर्स्ट में फर्स्ट कहाँ पर दिया है? फर्स्ट में फर्स्ट सेकंड में दिया है, सेकंड होगा आपका आंसर। कितना सा-, कितना टाइम लगा यदि आप काउंट करें तो 3 से 4 सेकंड लगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। मैंने पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ा, मैंने पूरे फिलर्स नहीं पढ़े, मैंने सारे वर्ड्स नहीं देखे और सारा आंसर आपके सामने निकाल के रख दिया। और ये रियल क्वेश्चंस हैं, ये बैंक po के रियल क्वेश्चन है जो किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। ये मेरे बनाए हुए क्वेश्चन नहीं है, ये रियल क्वेश्चंस हैं। ये बात मैं इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाए कि बैंक po प्री और मेंस एग्जाम को आप आराम से निकाल सकते हैं, सेक्शनल और ओवरऑल कट ऑफ आराम से आप निकाल सकते हैं। बस आपको अपने अंदर विश्वास रखना है, कॉमन सेंस को अप्लाई करना है, लॉजिक को अप्लाई करना है। 110% आप बैंक po को किसी भी एग्जाम को निकाल सकते हैं। तो फर्स्ट में आएगा एलिजिबिलिटी। अब देखिए सेकंड में सेकंड वर्ड है, यानी सेकंड में देखिए मैं इसको आपको आपको जस्टिफाई करके बताता हूँ। It has made little impact on male aggression and self righteousness. The potential that education has for improving male sanity has been severely, has been severely क्या है? एडवर्ब है, यानी यहाँ पर आपको वर्ब चाहिए और वर्ब क्या है? देखिए यहाँ पर मैं कई लॉजिक बता देता हूँ आपको। देखिए यहाँ पर हैज दिया है तो हैज बीन हम किसमें लगाते हैं? पैसिव वॉइस में लगाते हैं। हैज बीन के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म हम लगाते हैं। तो यहाँ पर ना केवल वर्ब चाहिए आपको बल्कि वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए। तो वर्ब की थर्ड फॉर्म इन ऑप्शंस में कौन सी है? केवल और केवल हैम्पर्ड है, तो हैम्पर्ड वर्ड ही आ सकता है यहाँ पर।
अब यहाँ पर देखिए इजी, तो इजी क्या है, एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव के साथ नाउन लगाते हैं। कौन सा नाउन आ सकता है, यहाँ पर आएगा एक्सेस, क्योंकि इजी एक्सेस हमने पढ़ा हुआ है, हम पढ़ते हैं कि इजी एक्सेस, ठीक है, तो इसके साथ ये, ये नेचुरली वर्ड जाता है इजी के साथ एक्सेस। तो इस तरीके से फर्स्ट सेकंड थर्ड में फर्स्ट सेकंड और थर्ड यहाँ पर आपके जाएँगे और इस तरीके से आपका ये आंसर आपका बन जाएगा सेकंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसको भी मैं फिर से ट्रिक से आपको बताऊँगा। Westphalia has its critics who point to the risk of territorial from. देखिए सपोज आप ये क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और इस क्वेश्चन में कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा है। सपोज वेस्टफेलिया क्या है नहीं समझ में आ रहा आपको, ठीक है, तो देखिए अब आप कैसे करेंगे। Suppose Westphalia has its critics, Westphalia के भी क्रिटिक्स हैं, वेस्टफेलिया के भी क्रिटिसाइज करने वाले लोग हैं, यानी वेस्टफेलिया कोई नाउन है यहाँ पर, ठीक है। सपोज आपको वेस्टफेलिया का मतलब नहीं पता तो आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि ये एक नाउन है, ठीक है। Westphalia has its critics who point to the risk of territoriality from geopolitical autonomy. Suppose इसका मतलब आपको समझ में नहीं आ रहा, अब आप क्या करेंगे, फ्रॉम यहां पर कीवर्ड है, फ्रॉम के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है ये आप देखेंगे ऑप्शंस में। प्रीपॉन्डिरेंट फ्रॉम नहीं होता, ठीक है, प्रीटेंस फ्रॉम नहीं होता, मेटाफोर फ्रॉम नहीं होता, क्लिक फ्रॉम नहीं होता, हैबिचुअल फ्रॉम नहीं होता, स्टेमिंग फ्रॉम होता है। क्योंकि स्टेम फ्रॉम का मतलब होता है किसी जगह से ओरिजिनेट होना, किसी जगह से निकलना। तो ये, ये मैंने कैसे पता लगाया कि स्टेम के साथ फ्रॉम आता है, ये मैंने पता लगाया रीडिंग से, ठीक है। जब आप रीडिंग करेंगे रेगुलर बेसिस पर, you will come to know what word go with which word, कौन से वर्ड किस वर्ड के साथ नेचुरली जाते हैं, ये चीज आती है रीडिंग से। तो यहाँ पर चूँकि रीडिंग मैं करता हूँ इसलिए रीडिंग से मैंने पता लगा लिया कि स्टेम के साथ फ्रॉम वर्ड जाता है, और स्टेम फ्रॉम का मतलब होता है to originate from a certain point, to originate from somewhere, ठीक है। तो स्टेमिंग यहाँ पर बिल्कुल सही आपका चॉइस होगा। बाकी के ऑप्शन मैंने लगा के बताया, हैबिचुअल नहीं जाएगा, क्लिक, सपोज इनका मतलब आपको नहीं पता, लेकिन फिर भी एक कॉमन सेंस से आप बता सकते हैं कि प्रीपॉन्डिरेंट फ्रॉम नहीं होता। प्रीटेंस का मतलब तो बहाना होता है, मेटाफोर का मतलब वो तुलना करते हैं मेटाफोर से हम, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा स्टेमिंग। अब आप सीधा ऑप्शन पे आ जाओ, फर्स्ट में फर्स्ट कितने में है, फर्स्ट में फर्स्ट केवल एक ही में है। सेकंड ऑप्शन में जो फर्स्ट ऑप्शन है वो फर्स्ट है, तो आपका आंसर होगा सेकंड। इस तरीके से इनको लगाना है। अब आप देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चलो उस वर्ड को यहाँ पर देखिए बिकम अ बायवर्ड। बायवर्ड क्या होता है, बायवर्ड से हम कंपैरिजन करते हैं किसी चीज का, वो बायवर्ड होता है मेटाफोर, मेटाफोर ही बायवर्ड होता है, तो मेटाफोर यहाँ पर आ जाएगा। तीसरे में देखिए क्या है, technologically and financially and the politically dominant. Financially यहाँ पर हम बोलेंगे फाइनेंशियली, फाइनेंशियली सेकंड, सेकंड वर्ड आएगा फाइनेंशियली, फाइनेंशियली प्रीपॉन्डिरेंट। प्रीपॉन्डिरेंट का मतलब है डोमिनेंट, ठीक है। यहाँ पर एक्चुअली कीवर्ड है डोमिनेंट, तो डोमिनेंट का इक्विवेलेंट वर्ड यहाँ पर चाहिए और वो है प्रीपॉन्डिरेंट। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस का आंसर्स आपको निकालना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए कितना ट्रिकी क्वेश्चन है, कितना ट्रिकी क्वेश्चन है, कितना टफ क्वेश्चन है, लेकिन ज्यादातर स्टूडेंट क्या करेंगे, ज्यादातर इस, ज्यादातर स्टूडेंट ये करेंगे कि इस, इसको क्वेश्चन को देखते ही वो पैनिक हो जाएंगे, नर्वस हो जाएंगे, अरे मेरे से ये क्वेश्चन नहीं होगा, बहुत लंबा क्वेश्चन है, बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है। लेकिन ये कुछ भी लंबा नहीं है, कुछ भी ट्रिकी नहीं है। यदि आप सिंपल कॉमन सेंस आप अप्लाई करते हैं तो इन क्वेश्चन को विद इन सेकेंड्स में आप कर सकते हैं। जैसे, जैसे एक कहावत है कि शक्ति के साथ युक्ति की भी जरूरत पड़ती है आपको, ठीक है। केवल पावर से कुछ नहीं होता, पावर के साथ टैक्ट की भी जरूरत पड़ती है। तो यहां पर मैं टैक्ट की ही बात कर रहा हूं, ठीक है। आपको सिंपल टैक्ट अप्लाई करना है। जो टैक्ट रैंकर्स और टॉपर्स अप्लाई करते हैं उन, उन टैक्ट्स को मैं, अ, इस वीडियो कोर्स में आपको बताता हूं। और इन टैक्ट्स को आप अप्लाई करते हैं सभी सब्जेक्ट्स में तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको बैंक po एग्जाम में सिलेक्ट होने से नहीं रोक पाएगी। देखिए यहां पर देखिए, India, Pakistan and China are already suffering, suffering effects, suffering effect. अब इफेक्ट के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है, वो इफेक्ट कैसे हो सकते हैं, वो इफेक्ट, अ, इजी, अ, वो इफेक्ट सिंपल हो सकते हैं, बहुत हाई लेवल के इफेक्ट हो सकते हैं, बहुत सीरियस इफेक्ट हो सकते हैं, बहुत सिंपल इफेक्ट हो सकते हैं। तो आपको यहां पर यह सोचना है कि इफेक्ट के साथ कौन-कौन से वर्ड जा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पर क्या सिंच इफेक्ट होता है, सिंच का मतलब तो बहुत सिंपल काम होता है, क्या मॉडरेट इफेक्ट होता है, इनुई, बेलिकोस, ये सारे वर्ड कैसे जाएंगे। इफेक्ट के साथ केवल वर्ड जाएगा moderate, moderate effect, high effect, simple effect, serious effect, simple effect, ये सारे वर्ड इफेक्ट के साथ जा सकते हैं। तो मॉडरेट वर्ड ही यहां पर आ सकता है, बाकी इनका कोई सेंस नहीं बनेगा यहां पर। अब आपको सीधा ऑप्शन पे आना है कि सेकंड किसमें दिया है। फर्स्ट में सेकंड कितना में दिया है, फर्स्ट में सेकंड इसमें भी दिया है, फर्स्ट में सेकंड इसमें भी दिया है। अब आपको थोड़ा सा आगे और पढ़ना पड़ेगा कि सेकंड ऑप्शन में फोर्थ आएगा या थर्ड आएगा। अब देखिए यहां पर देखिए will, these will, will के साथ आप क्या लगा से, लगाते हैं, विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं हम, विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यहां पर कौन सी है, प्रोग्नोसिस, प्रोग्नोसिस नाउन है, बेलिकोस एडजेक्टिव है, इनुई वर्ब है, सिंच वर्ब है, ठीक है। वर्ब कौन सी है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कौन सी है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है वर्सन, ठीक है। तो सेकंड में आएगा आपका सिक्स्थ, सेकंड में आएगा आपका सिक्स्थ, यानी आपका आंसर होगा फर्स्ट, ठीक है। अब देखिए यहां पर भी आप देख सकते हैं कितना टाइम लगा होगा, मुश्किल से चार या पांच सेकंड लगा होगा इस क्वेश्चन को। मैंने पूरा सेंटेंस नहीं पढ़ा, मुझे सारे वर्ड्स नहीं पता, मुझे नहीं पता सिंच क्या होता है, इनुई क्या होता है, वेलिकोस क्या होता है, प्रोग्नोसिस क्या होता है। सिंपल कॉमन सेंस मैंने अप्लाई किया और आंसर निकाल के आपके सामने मैंने इसमें रख दिया। तो इसी तरीके से आपको आंसर निकालना है और उसको जस्टिफाई करना है एग्जामिनर के सामने, ठीक है।
देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर क्या आएगा, फिफ्थ एक्चुअली इसमें आएगा, और the prognosis for India of annual heat waves, ये प्रोग्नोसिस वर्ड सही है क्योंकि प्रोग्नोसिस का मतलब होता है फोरकास्ट, तो फोरकास्ट वर्ड भी इसमें आपका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगेन देखिए कितने कितने टफ वर्ड हैं इसमें, quantum, reiterating, overhang, crippled, rampart, tribulation, very very tough word, बहुत टफ इसमें क्वेश्चन है। और देखिए कितना लंबा क्वेश्चन लग रहा है, और देखिए अभी से आप काउंट करना शुरू करिए, तीन सेकंड में इसका आंसर आपके सामने आ जाएगा और उसको मैं जस्टिफाई करूँगा आपके सामने कि ये आंसर सही है। देखिए the road accidents, road accident की बात हम इसमें कर रहे हैं, ठीक है। चलिए इसको छोड़ दीजिए, चलिए इसको छोड़ दीजिए, ये मेरे को समझ में नहीं आया, यहां पर आ जाइए आप। Concern at the large number of people who die every year and thousand, देखिए इसमें क्या बोल रहे हैं कि लार्ज रोड एक्सीडेंट काफी बड़ी संख्या में, काफी बड़ी संख्या में इंडिया में होते हैं। डाई, देखिए यहां पर क्या वर्ड दिया है, डाई, ठीक है। At the large number of people who die every year and the thousand, मतलब यहां पर मैं क्या बोलूंगा, यहां पर मैं बोलना चाह रहा हूं, यहां पर सेंटेंस बोलना चाह रहा है कि हजारों की लाखों की संख्या में लोग मरते हैं और हजारों की संख्या में लोग, डाई का इक्विवेलेंट वर्ड क्या है, डाई का इक्विवेलेंट वर्ड है इंजर्ड, इंजर्ड हो जाते हैं। हजारों लाखों की संख्या में लोग डाई होते हैं और डाई के साथ हम कौन सा वर्ड लगाते हैं, इंजर्ड वर्ड लगाते हैं। तो यहां पर श्योर शॉर्ट वर्ड जो आएगा वो इंजर्ड का इक्विवेलेंट वर्ड ही आ सकता है और कोई वर्ड यहां पर नहीं आ सकता, ठीक है। ये है थर्ड, और इंजर्ड का इक्विवेलेंट वर्ड है क्रिपल्ड, क्योंकि क्रिपल्ड का मतलब होता है इंजर्ड हो जाना, बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाना, जिसमें हाथ पैर टेढ़े हो जाते हैं, उसको हम बोलते हैं इंजर्ड। तो यहां पर आएगा क्रिपल्ड। अब आप सीधे ऑप्शन में आ जाओ, थर्ड में थर्ड कौन सा है, मतलब किस ऑप्शन में आखिरी वाला ऑप्शन थर्ड है, ठीक है, नहीं नहीं सेकंड वाला, सॉरी थर्ड वाला नहीं, सेकंड वाला, आ, हाँ थर्ड वाला ही है, बाय, ये हो गया सेकंड और ये हो गया थर्ड, तो थर्ड में आएगा आपका, सॉरी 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 फोर्थ आएगा। फोर्थ देखना पड़ेगा लास्ट किसमें है, fourth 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 इसमें भी है और इसमें भी है, इन दोनों में से कोई एक आंसर है। अब यहां पर देखिए शिफ्ट के साथ कौन सा वर्ड जाएगा, शिफ्ट के साथ केवल और केवल क्वांटम वर्ड ही जाता है, क्योंकि ये वर्ड मैंने रीडिंग से पता लगाया, मैंने रीडिंग में पढ़ा है कि क्वांटम शिफ्ट नाम से एक वर्ड होता है, मुझे नहीं पता क्वांटम शिफ्ट क्या होता है, लेकिन मैंने रीड किया है और मुझे पता है कि क्वांटम शिफ्ट नाम से एक चीज होती है, ठीक है। तो सेकंड में आएगा क्वांटम, यानी सेकंड में आएगा फर्स्ट, ठीक है। तो आपका आंसर होगा यहां पर सेकंड, क्योंकि यहां पर सेकंड में फर्स्ट दिया हुआ है, इसमें सेकंड में फर्स्ट नहीं दिया हुआ है, तो आपका आंसर होगा इसमें सेकंड। देखिए इस तरीके से करना है इन क्वेश्चंस को। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, ठीक है, इसको भी मैं उसी तरीके से करूंगा। From independence India politics has taken the form of a consensus, consensus, यहां पर एक वर्ड दिया है टू, टू के साथ कौन सा वर्ड जाता है नेचुरली? इनमें से टू के साथ कौन सा वर्ड जाता, जाता है? Strident to, dauntless to, pertaining to, fumble to, pernicious to, discourse to. यदि आप रीडिंग करते हैं तो आप एक सेकंड में बता देंगे कि टू के साथ केवल और केवल पर्टेनिंग वर्ड इन ऑप्शंस में से जा सकता है। ठीक है, तो पर्टेनिंग किसमें आएगा? पर्टेनिंग आएगा फर्स्ट में, यानी थर्ड आएगा फर्स्ट में, थर्ड आएगा फर्स्ट में, थर्ड वाला फर्स्ट आपका आंसर हो गया थर्ड। इतना कॉन्फिडेंट मैं इसलिए हूँ क्योंकि मुझे पता है कि पर्टेनिंग के साथ टू वर्ड ही आ सकता है, दूसरे वर्ड नहीं आ सकते, इसलिए मैंने दूसरे ऑप्शंस को पढ़ा ही नहीं और आंसर लगा दिया, और मैं श्योर हूँ कि यही इसका आंसर होगा, क्योंकि ये चीज आती है आपको रीडिंग से और इस चीज को आपको अप्लाई करना है टेस्ट सीरीज में। टेस्ट सीरीज में ऐसे नहीं कि आप टेस्ट सीरीज करते जा रहे हैं और आपको कुछ पता ही नहीं है कि आपको ट्रैक करना है। टेस्ट सीरीज की जो परफॉर्मेंस है उसको आपको ट्रैक करना है, कौन से क्वेश्चन सही हो रहे हैं, क्यों सही हो रहे हैं, कौन से क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, क्यों गलत हो रहे हैं, कहां पर आपकी वीकनेस है, आप किस तरीके से क्वेश्चंस को लॉजिकली डिफाइन कर रहे हैं, ये सारी चीजें आपको टेस्ट सीरीज में करना है। टेस्ट सीरीज का analysis is important, most important, क्योंकि अगर आप एनालाइज नहीं करेंगे टेस्ट सीरीज को तो फिर कोई फायदा नहीं है। सपोज 10 क्वेश्चन आए, सपोज एक टेस्ट सीरीज में आपने 100 क्वेश्चन किए, 10 क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो उन क्वेश्चंस को आप नोट करो और देखो कि क्यों प्रॉब्लम आ रही है, कहां पर आपने क्या गलती की, ताकि अगली बार अगली टेस्ट में जब वो 10 क्वेश्चन आए तो वो क्वेश्चन आपके गलत नहीं हो। ठीक है, इस तरीके से टेस्ट सीरीज को किया जाता है, इस, इस तरीके से टेस्ट सीरीज को एनालाइज किया जाता है। टेस्ट सीरीज का मतलब ये नहीं है कि आपने टेस्ट सीरीज खोल दी और आप लगाते जा रहे हैं गलत सही गलत सही जो भी होता जा रहा है, ऐसे नहीं करना है आपको। आपको एनालाइज करना है टेस्ट सीरीज को करने के बाद कि कितने क्वेश्चन आपके गलत हुए, गलत होने का रीजन क्या था, क्यों गलत हुए, कहां पर आपकी वीकनेस रही, और आपको इंश्योर करना है कि अगली बार वही सेम क्वेश्चन आते हैं तो वो क्वेश्चन आपके किसी भी कीमत पर गलत नहीं होने चाहिए। ठीक है, तो इस वीडियो क्लास में मैंने 10 क्वेश्चन लिए हैं, सारे नए पैटर्न के क्वेश्चन हैं और ये बैंक po मेंस लेवल के क्वेश्चन है और मुझे उम्मीद है कि आपके लिए काफ़ी फायदेमंद ये क्वेश्चंस होंगे। केवल दो ट्रिक मैंने बताई हैं इसमें, एक पार्ट ऑफ स्पीच की ट्रिक बताई है और एक वर्ड कॉम्बिनेशन की ट्रिक बताई है। इन ट्रिक को यदि आप अप्लाई करते हैं तो टफ से टफ क्वेश्चन को विद इन सेकेंड्स आप एक्यूरेसी के साथ सॉल्व कर पाएंगे। तो इस वीडियो क्लास का कोई भी फीडबैक आप देना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर आप दे सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.